हाय एवरीवन, आज हम एक लैंडमार्क जजमेंट को डिस्कस करेंगे। केस का नाम है Mahboob Shah v Emperor। ये एक लैंडमार्क केस है जिसने एस्टैब्लिश किया कॉन्सेप्ट Common Intention का और डिफ्रेंशिएट किया कि how same intention is different from common intention. इस केस को हम इंडस रिवर केस भी कहते हैं। चलिए देखते हैं कि केस के फैक्ट्स क्या हैं। इस केस में बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, so please pay attention. The first character is Allahdad. Allahdad, second is Hamidullah. Hamidullah friend थे अल्लाहदाद के। ये एक पार्टी है। दूसरी पार्टी थी मोहम्मद हुसैन शाह। मोहम्मद हुसैन शाह, इनके बेटे थे वाली शाह और इनके नेफ्यू थे, भतीजे थे गुलाम शाह। ये हो गई एक पार्टी, ये हो गई दूसरी पार्टी। चलिए अब केस को समझते हैं, फैक्ट समझते हैं। क्या होता है, अल्लाहदाद एक दिन अपने फ्रेंड हमीदुल्ला, जो आप टोल्ड you पहली पार्टी हमीदुल्ला, ये दोनों एक रिवर, इंडस रिवर के पास आते हैं to collect the reeds. Reeds मतलब ग्रास। इंडस रिवर, तभी इस केस का नाम है इंडस रिवर केस। तो उस रिवर के पास आते हैं टू कलेक्ट the reeds. वहीं पर होते हैं मोहम्मद हुसैन शाह। मोहम्मद हुसैन शाह उनको वार्न करते हैं, बोलते हैं कि don't collect reeds, क्योंकि ये लैंड मेरी है, तो यहाँ से don't collect reeds, यहाँ से घास मत लेके जाओ क्योंकि ये लैंड मेरी है। उनको वार्न करते हैं, लेकिन अल्लाहदाद और हमीदुल्ला उनकी बात नहीं सुनते और वो कलेक्ट करके वापस लौट रहे होते हैं। उसी टाइम मोहम्मद हुसैन शाह के कजिन, जिनको, जिनका नाम था गुलाम शाह, एक पार्टी दूसरी पार्टी, मोहम्मद हुसैन शाह उनके कजिन गुलाम शाह, वो आते हैं। वो प्लीड करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि आप रीड मत ले जाओ यहाँ से, क्योंकि ये लैंड मेरे अंकल की है, तो उनको वो लौटा दो और आप यहाँ से वो रीड लेके मत जाओ, उनको रिक्वेस्ट करते हैं। लेकिन अल्लाहदाद उनकी बात नहीं सुनते और उनको एक बैम्बू स्टिक से उनको मारते हैं। उसी टाइम वो शाउट करते हैं, चिल्लाते हैं गुलाम शाह हेल्प के लिए, बोलते हैं असिस्टेंस के लिए, हेल्प के लिए चिल्लाते हैं, चीखते हैं। तो उसी की आवाज़ सुनकर मोहम्मद हुसैन शाह के बेटे वाली शाह आते हैं और यहाँ पर एंट्री लेते हैं एक नए कैरेक्टर जिनका नाम है महबूब शाह। आवाज़ सुन के एक नए कैरेक्टर महबूब शाह भी आते हैं और मोहम्मद हुसैन शाह के बेटे वाली शाह वो भी आते हैं। जब ये लोग आ रहे होते हैं, इसको देखकर अल्लाहदाद और उनके फ्रेंड हमीदुल्ला वापस लौट रहे होते हैं, भाग रहे होते हैं।
यहाँ पर वो दोनों लोग जो आते हैं, वाली शाह और महबूब शाह, वो शूट करते हैं। अब जो शूट किया, जो वाली शाह और महबूब शाह ने शूट किया, वो लगती है अल्लाह दाद को और लेटर ही डाइड, वो मर जाते हैं। वाली शाह भाग जाते हैं, चार्ज आता है महबूब शाह पे। He was sentenced to death under section 302 read with section 334 of IPC. 302 section किसका है? आईपीसी में मर्डर का है, तो उन्होंने गोली मारी, उनकी डेथ हुई, मर्डर था, समझ में आता है। लेकिन उन पे चार्ज आता है सेक्शन 34 का भी, विच इज Common Intention. उससे पहले अब ये समझते हैं कि सेक्शन 34 क्या है। सेक्शन 34 ये कहता है if any criminal act is done by several person in furtherance of common intention, then each one is liable as if the whole act is done by him alone. यानी कि अगर कोई भी क्रिमिनल एक्ट हुआ है by several person, several person मतलब दो या दो से ज्यादा, by several person in furtherance of common intention, in furtherance of common intention मतलब Common Intention होना चाहिए, दोनों पार्टीज, जो भी पार्टीज उस एक्ट को कर रही हैं उनका Common Intention होना चाहिए, Common Intention pre mediated plan होना चाहिए, पहले से एक प्लान होना चाहिए। So that is Common Intention. अगर वो ये काम करती हैं तो ईच ऑफ द जो भी उस सेवरल जो भी मेंबर्स हैं जिन्होंने वो क्राइम किया है उनमें से हर एक मेंबर को लाइबल करेंगे एज if कि पूरा काम जो है, पूरा एक्ट जो क्रिमिनल एक्ट है वो उसी ने किया है। So that is section 34 of IPC. अब कोर्ट के सामने एक क्वेश्चन क्या अरोज हुए? कोर्ट के सामने सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि क्या वाली शाह और महबूब शाह में Common Intention था, क्या उनका प्री मीडिएटेड प्लान था? सेकंड क्वेश्चन ये आता है कि क्या Similar Intention, सेम इंटेंशन और Common Intention क्या ये सेम है, क्या इनमें क्या डिफरेंस है? तो क्या हम उनको लाइबल कर सकते हैं सेक्शन 34 के अंडर? सेक्शन 34 जैसे कि हमने देखा बात करता है Common Intention की। Common Intention क्या है? कोर्ट कहते हैं कि Common Intention is prior meeting of mind, यानी कि क्राइम होने से पहले meeting of mind, before the commission of crime there should be meeting of mind. Meeting of mind मतलब शेयरिंग ऑफ इंटेंशन। जैसे कि there are two people, suppose A and B. A का प्लान भी है सी को मारना और बी का प्लान भी है सी को मारना। इंडिविजुअली दोनों का प्लान है सी को मारना, लेकिन they haven't shared this intention. A ने बी को नहीं बताया और बी ने ए को नहीं बताया, उन दोनों ने आपस में बात शेयर नहीं करी, तो यहाँ पर इनका Common Intention नहीं है, ये है सेम इंटेंशन। Common Intention मतलब होता है इंटेंशन की sharing, there should be sharing of intention, और सेम इंटेंशन में देयर इज नो नेसेसिटी, यानी यहाँ पर दोनों पार्टी का सेम इंटेंशन है, इसका भी इंटेंशन है सी को मारना, इसका भी इंटेंशन है सी को मारना, लेकिन ये Common Intention नहीं है क्योंकि इन दोनों ने ये इंटेंशन शेयर नहीं किया, ये बोला कोर्ट ने। So that was it for this video. I hope आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। Will see you soon in the next video.